अनुकपुर जिले की बिजुरी इस्थिस सरस्वती उच्चेतर माधमिक विद्याले में बसन पंचमी पर पूरे हर्षा उल्लास के साथ मनाया गया इस अफसर पर मा सरस्वती की पूजा के साथ ही छोटे बच्चों से पाटी पूजन कराया गया पाटी पूजन का महत बताते हुए विद्याले के विवस्थापक मनी सर्गरवाल ने बताया कि मानो जीवन के 16 संसकारों में से एक संसकार पाटी पूजन भी माना जाता है जिसके लिए तीन वर्ष से लेकर पाँच वर्ष तक के बच्चों को विदिवत हवन पूजन करा कर पाटी पूजन कराया गया इसके लिए विदिवत हवन वेदी भी बनाई गई हमारे हिंदु धर्व में 16 संसकार है जिसमें एक विद्यारम संसकार है हमारे हाँ बच्चों को हवन पूजन कराके पाटी पूजन कराके इनको शिच्छा के बारे में बताया जाता है कि आसे आपका जो है विद्यालय में आने का और विद्यारम करने का प्रारम हो गया और हमारे हिंदु संस्केति में शुरू से यह परंपरा रही है कि विद्यारम संसकार कुंस्वन संसकार और विकितने संसकार होते हैं इसी प्रगार हमारे हाँ विद्यारम संसकार होते हैं युग में भगवान स्री राम व क्रिश्न जी का भी पाठी पूजन कर आया गया था छात्रों के लेखन कारे के लिए बसंद पंचमी का दिन विसेश होता है इस दिन विद्या की देवी सरस्वती का दिन होने के कारण मा सरस्वती की पूजा की जाती है विद्यालों में समारो किया जाता है है भारत की जो प्राची सिख्ष में ब्रस्थर ही तो गुरुकूल पर आधारी तरही है उसी परंपरा का निर्वाहन करने के लिए लखिल भारती विद्ध्या भारती सिख्षा सहिस्थान जो है तो एक वर्ष वशंत पंचिमी को विद्ध्यारम संस्कार पर्ट प्रति पूजर की डिवस्था जो है शमस्त सिख्ष मंदिरों से आग्रह करती है इस अपेक्षा की प्रतिपूर्थ के लिए सरश्वक्ति सिख्ष मंदिरों में प्रतिवर्ष मसंत पंचिमी को पाठी पूयन सुच्छा संसकार के लिए तीन वर्स से ले करके पाच वर्स तक के आई के बच्चों को जो हचा है वो विद्ध्यारम संस्कार उनसे जो है इस अफसर पर बच्चों के साथ बच्चों के अभी भावकों ने भी मा सरस्वती का पूजन किया सांस्कृती व्यवस्थापक वप्रभारी वरिष्ट आचारी की निर्देशान में छात्रों ने सरस्वती वंदना की स्कृत और सवाश्वती वाश्क साल है इसका यहाँ यहाँ जैसा पूजा हुआ वैसा पूजा में अगे तक किसी भी सुसुमंदिर में नहीं रखा था लेकिन लेकिन अगर देखा जा तो संस्कार के मामले में सिसु मंदिल जैसा अगी कोई ली स्कूर में बिला है हमने ऐसे बहुत सारे स्कूर में गये हैं सिसु मंदिल के सिवाबी लेकिन सिसु मंदिल जैसा संस्कार हैं को कहीं में बिला